नमस्ते दोस्तों, instructional TechEducation चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं डॉक्टर अमोल आपके सामने आज एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में जानकारी देने वाला हूँ जो कि विद्यार्थी के लिए भी और एक शिक्षक के लिए भी बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है, जिसका इस्तेमाल आप मोबाइल में कर सकते हैं तथा आपके पीसी में भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग सबसे पहले देखते हैं कि मोबाइल में इसको कैसे यूज़ करना है। तो आपको क्या करना है कि प्ले स्टोर पे जाना है। प्ले स्टोर पे जाने के बाद सर्च करना है ChatGPT. ChatGPT जैसे ही सर्च करोगे आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस दिखाई देंगे जो कि ChatGPT से संबंधित है। आपको एक तो सिलेक्ट करते समय ये ध्यान में रखना है कि आपको ब्लैक कलर का जो सिंबल दिखाई देता है उसको ही आपको क्लिक करना है। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करोगे तब आपको पता चलेगा ये जो ऑप्शन है वो ओपन ए आई एप्लीकेशन है। और उसके बाद आप नीचे जाएंगे तो आपको दिखाई देगा कि उसकी रेटिंग कितनी है। सबसे पहले कोई भी ऐप डाउनलोड करने के पहले हमें रेटिंग ज़रूर देखनी है। 4.7 मतलब बहुत ही अच्छी रेटिंग है। साथ ही साथ आप नीचे दिए गए कमेंट भी पढ़ सकते हैं या रिव्यू पढ़ सकते हैं और उसके बाद ही आप कोई भी ऐप्स डाउनलोड करते समय, उसे इंस्टॉल करते समय ये बात ज़रूर देखेंगे। उसके बाद इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करने के बाद ChatGPT का जो ओपन एआई का जो ऑप्शन है वो हमें आ, मतलब डाउनलोड होगा। डाउनलोड होने के बाद वो इंस्टॉल ऑटोमेटिकली होता हुआ दिखाई देगा। जैसे ही ये प्रोसेस ख़त्म होती है तब हमें क्या करना है कि उसके ओपन एक ऐसे सिंबल आएगा तो नीचे वो जाके ओपन करना है। ओपन करने के बाद वो एप्लीकेशन ओपन होगा तो उसमें सबसे पहले आपको welcome message दिखाई देगा, आ, उसके यूजेस क्या है ये दिखाई देंगे। तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपके मोबाइल में जो एप्लीकेशन ओपन है उसमें कंटिन्यू विथ गूगल करना है। कंटिन्यू विथ गूगल करने के बाद आपके सामने आपके मोबाइल में जो जो एप्लीकेशन, जो जो ईमेल आईडीज़ है उसमें से कौन सी ईमेल आईडी पे करना है वो आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो आपके सामने welcome to ChatGPT ऐसा एक ऑप्शन आएगा, आ, उसको आपको कंटिन्यू करना है। कंटिन्यू करने के बाद आपके सामने आप ChatGPT यूज़ कर सकते हो। तो आप हम देखेंगे कि ChatGPT के माध्यम से क्या-क्या हो सकता है। मैं तो बोलूँगा कि ChatGPT के माध्यम से आप बहुत सारे रिपोर्ट्स बना सकते हैं, बहुत सारे नोट्स बना सकते हैं, अपने प्रिंसिपल या अपने जो भी अथॉरिटी को लेटर लिख सकते हैं। बहुत सारे एप्लीकेशन लेटर्स है, बायोडाटा आपका रेडीमेड तैयार करके मिलेगा। बहुत सारे वीडियोज़ के लिए आपको कंटेंट तैयार करना है, एलएमएस के लिए कंटेंट तैयार करना है। एन नंबर ऑफ वर्क इस एप्लीकेशंस में हो सकते हैं। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस भी आप फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में उसका आंसर मिल सकता है। तो सबसे पहले तो हम लोग देखेंगे कि एक प्रोजेक्ट रिपोर्ट अगर बनाना है तो कैसे बनाना है। तो हम लोग एक उदाहरण के तौर पे देखते हैं कि ट्री प्लांटेशन प्रोजेक्ट के बारे में हमें रिपोर्ट बनाना है। ट्री प्लांटेशन प्रोजेक्ट लिखना है। उसके बाद लिखेंगे कि NSS 80 students participated, 80 students participated, participate. उसके बाद, उसके बाद हम लोग लिख सकते हैं कि ट्री सैपलिंग उसके बाद लिख सकते हैं कि ऑर्गेनाइज़र, ऑर्गेनाइज़र के तौर पे अगर हम लोग लिखेंगे तो डी आर गोपाल। उसके बाद आपको लिखना है कि प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट इस प्रोग्राम का सपोज डॉक्टर, या हम लोग लिखेंगे कि प्रिंसिपल डॉक्टर सोमन। उसके बाद आपको लिखना है सपोज कि जो भी जिस जगह पे हमने किया था वो प्लेस, प्लेस में हम लोग देखेंगे कि S D M college Dadar ground, ठीक है। तो इस तरह से ये जो भी आपको इंफॉर्मेशन लिखनी है वो आप लिखने के बाद आपको क्या करना है, नीचे जाके फिर एक बार लिखना है कि प्रिपेयर, प्रिपेयर रिपोर्ट। ये बात ज़रूर ध्यान में रखना है कि आपको जो भी चाहिए, आप रिपोर्ट बनाना चाहते हैं, आप उसके ऊपर ट्री जैसे ऐसे लिखना चाहते हैं, आप स्क्रिप्ट लिखना चाहते हैं, तो आपको सिर्फ उसको कमांड देनी पड़ेगी। जैसे मैंने प्रिपेयर रिपोर्ट बोलने के बाद क्लिक करने के बाद हमारे सामने इस तरह से आप देख सकते हैं कि प्रिपेयर हो रहा है। जैसे कि आप बफरिंग का सिंबल देखेंगे, फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में आपके सामने ट्री प्लांटेशन प्रोजेक्ट रिपोर्ट दिखाई देगा। जैसे कि डेट आया है, लोकेशन आया, ऑर्गेनाइजर किसने किया था, और उसके बाद पार्टिसिपेंट कितने लोग थे, प्रोजेक्ट समरी सब आ जाएगी। जैसे कि एनएसएस के बच्चों ने SDM college Dadar ground पे क्या जो भी ट्री प्लांटेशन किया था उसके बारे में जानकारी आएगी, एक्टिविटीज़ के बारे में जानकारी आएगी। इस तरह से हमारे सामने रिपोर्ट जो है वो फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में हम लोग कोई भी प्रोजेक्ट का रिपोर्ट बना सकते हैं। लेकिन ये करते समय हमें ये ज़रूर ध्यान में रखना है कि आपको उचित जो भी डायरेक्शंस देने, कीवर्ड्स का इस्तेमाल करना है, जो कि आपके प्रोजेक्ट रिपोर्ट के लिए, आपके नोट्स के लिए या आपके हर एक काम के लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हो सकता है। जैसे आप देख सकते हैं कि एक फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में हमारे सामने प्रोजेक्ट जो है वो तैयार हुआ है। आप उसके बीच में कॉपी करके आप इस रिपोर्ट को कॉपी करने के बाद आपको क्या करना है कि वर्ड फाइल में जाके उसे पेस्ट करना है और फिर उसमें जो जो चेंजेस आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। तो आपके लिए ये बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन और बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल साबित हो सकता है। उसके बाद आपको ध्यान में रखना है कि अगर आप आ, कोई आ, सपोज लीव एप्लीकेशन लिखना है आपको प्रिंसिपल सर को, तो यहाँ में जाके लीव एप्लीकेशन फॉर प्रिंसिपल ऐसे अगर आप डालेंगे तो और यहाँ इंटर करेंगे तो विद फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में लीव एप्लीकेशन का फॉर्मेट आपके सामने दिखाई देगा। उसमें जाके आपको डेट डालनी है, स्टार्टिंग डेट डालना है, कुछ जो उस लीव के लिए जो जो रिक्वायर्ड थिंग्स है वो आपको डालनी है और फिर आप प्रिंसिपल सर को, अपने प्रिंसिपल सर को लीव एप्लीकेशन लिख सकते हैं। अगर आपको नोट्स ढूंढने हैं जैसे कि टाइप्स ऑफ गाइडेंस और ऐसे करेंगे तो आपके सामने फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में टाइप्स ऑफ गाइडेंस के प्रकार आपको दिखाई देंगे। तो ये इतना इजी ऐसा टूल है कि जिसको यूज़ करके आप कोई भी जानकारी जो कि इंटरनेट पे अवेलेबल है वो फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में आपको मिल सकती है। स्टोरीज आपको moral of the story, moral story on values ऐसे डालेंगे तो ऑन वैल्यूज़ ऐसे डालेंगे तो आपके सामने फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में मॉरल स्टोरी जो है वो आ, आपके सामने तैयार हो जाएगी। तो ये इतना इजी टूल है कि जिसका इस्तेमाल करके आप तुरंत अपने एसोसिएट या अपने रिलेटेड जो भी जानकारी आपको जो भी जानकारी चाहिए वो आपको फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में आ सकती है। जैसे कि फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में स्टोरी, तीन चार स्टोरी आपके सामने आएगी जो आपको बहुत ही अच्छी लगती है वो आप उसका यूज़ कर सकते हैं। अगर आपने यहाँ डाला कि फ्लावर्स एंड फ्लावर्स पिक्स ऐसे अगर आपने डाला तो फ्लावर के पिक्स भी, जैसे देखो इस जगह पे हमने रॉन्ग इंफॉर्मेशन डाली तो इस तरह से I am sorry ऐसे भी करके वो ChatGPT आता है कि हमें पिक्चर नहीं, आपको टेक्स्ट फॉर्मेट में जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए वो हम लोग दे सकते हैं। तो ये एक मैसेज इंपॉर्टेंट है कि आपको सर्च करना है तो टेक्स्ट इंफॉर्मेशन आपको सर्च करनी है। आशा करता हूँ कि ये ChatGPT जो ऐप्स है वो आपको बहुत अच्छा पसंद आएगा। आगे जाके आप इसका इस्तेमाल करके आप अपने रिपोर्ट्स, आप अपने नोट्स, आपके इम्पोर्टेंट लेटर्स या आपको जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए, वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन आप ले सकते हैं। धन्यवाद। आशा करता हूँ कि ये बहुत ही ज़्यादा आपको उपयोगी होगा। अगर आप को ये सचमुच आपके मन को अगर ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपके साथ ऐसे ही बहुत सारे वीडियो के साथ जुड़ सके। धन्यवाद।